साथियों नमस्कार। आज एक नया और यूनिक सा केस मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। ये जो बकरा आज आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ओनर ने हमें बुलाया है और इसकी हिस्ट्री मैं आपको बताता हूँ। ओनर ने बताया है कि काफ़ी ज़्यादा इसकी जो कंडीशन है वो ख़राब हो गई है, कुछ खा पी नहीं रहा है, बहुत कम चारा खा रहा है, पानी भी नहीं पी रहा है और जुगाली भी नहीं कर रहा है। और इन्होंने नया इसको परचेज़ किया है, किसी दूसरी जगह से इसको लाए हैं। और इसका जब हमने फीवर चेक किया, टेम्परेचर चेक किया, तो इसका जो बुखार है वो 104 डिग्री फ़ारेनहाइट है, यानी कि इसको फीवर भी है। तो अब हम इसका ट्रीटमेंट करेंगे। तो क्या ट्रीटमेंट करेंगे, कौन-कौन से इंजेक्शन यूज़ में लाएंगे, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। तो इसी तरह की प्रैक्टिकली वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और किसी भी तरह का डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। तो साथियों, फीवर के लिए सबसे जो पहला इंजेक्शन हम यहाँ पर इस्तेमाल में ले रहे हैं तो ये है मेलोनेक्स प्लस। और मेलोनेक्स प्लस यहाँ पर हमें तीन एम एल इसको लगा रहे हैं, तीन एम एल डीप इंट्रामस्कुलर इसको हम ये लगाया मेलोनेक्स प्लस। और इसी के साथ ही दूसरा जो इंजेक्शन यहाँ पर इस्तेमाल में लाया जाएगा वो इंजेक्शन है ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन। ये एंटीबायोटिक है और एंटीबायोटिक के तौर पर हम लाने वाले हैं ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन। और ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन भी यहाँ पर हम देने वाले हैं और चार एम एल इसको ऑक्सी दिया जाएगा इंट्रामस्कुलर रूट। इसी के साथ एंटीहिस्टामाइन के तौर पर इसको दिया जाएगा एविल, ये आप देख सकते हैं एविल इसको देंगे और एविल इसको दिया जाएगा इंट्रावेनस रूट के द्वारा। यहाँ पर आईवी इसको हम एविल देंगे। और इसी के साथ ही जो लास्ट में हम इसमें इंजेक्शन इस्तेमाल में लाया है वो है B complex with liver extract, यानी कि जो बेलामाइल इंजेक्शन आता है वो इंजेक्शन भी यहाँ पर इस्तेमाल में लाया गया है और दो एम एल डीप इंट्रामस्कुलर इस्तेमाल में लाया गया है। और इसका बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ है तो इसको हम जो ट्रीटमेंट देंगे वो लगातार तीन दिन तक ट्रीटमेंट किया जाएगा और फिर ये ईज़िली ठीक हो जाएगा। जब इसका जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल हो जाएगा तो ये ठीक हो जाएगा, खाना पीना शुरू कर देगा, कहीं कोई दिक्कत या फिर टेंशन जो है लेने वाली बात नहीं है। ओनर ने हमें बता दिया है, क्योंकि जो ओनर है वो काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं, तो ऐसी कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसी तरह की प्रैक्टिकली वीडियोस देखने के लिए आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, एक शेयर करें।